पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि गुजरात के एक हिंदू ने, जो कि कुछ ही समय पहले मुसलमान बना था, अंतिम खिलजी सुल्तान मुबारक खां की हत्या करके नासिरुद्दीन खुसरो शाह के नाम से दिल्ली का सुल्तान बन गया। किंतु तुर्की अमीर उसे निम्न जाति का कहकर नापसंद करते थे। कुछ इतिहासकारों ने नासिरुद्दीन खुसरो शाह को बरवार जाति का बताया है, जो बैस राजपूतों की एक शाखा थी। आज़ादी के समय गोंड क्षेत्र में बरवार जाति बड़ी संख्या में निवास करती थी, जिन्हें अंग्रेज़ों ने जुरायम पेशा कौम घोषित कर रखा था। आज़ादी के बाद इन्हें समाज की मुख्य धारा में लिया गया तथा वर्तमान समय में ये लोग संपूर्ण उत्तरी भारत में निवास करते हैं। किंतु नासिरुद्दीन खुसरो शाह गुजरात का रहने वाला था, न कि गोंड क्षेत्र का। कुछ इतिहासकारों ने नासिरुद्दीन खुसरो शाह को परवारी जाति का बताया है। कुछ लोगों का अनुमान है कि वह रेवारी जाति का था। कुछ इतिहासकारों ने लिखा है कि वह भारवार अथवा गडरिया नामक नीची जाति का गुजराती हिंदू था। इस प्रकार नासिरुद्दीन खुसरो शाह की जाति के बारे में अलग अलग राय प्रकट की जाती है। किंतु अनुमान होता है कि वह गुजरात में रहने वाली रेबारी जाति का था। यह जाति आज भी बड़ी संख्या में गुजरात में निवास करती है। यह मूलतः चरवाहा जाति है तथा रेवारी शब्द का उद्भव भी चरवाहा से हुआ है। हालाँकि मुस्लिम इतिहासकारों ने खुसरो शाह को नीची जाति का बताया है, किंतु भारतीय समाज में परंपरागत रूप से रेबारियों को उच्च एवं सवर्ण जाति का माना जाता है। संभवतः मुस्लिम इतिहासकारों ने नासिरुद्दीन खुसरो शाह को नीचा दिखाने के लिए उसे नीची जाति का हिंदू लिखा है। नासिरुद्दीन खुसरो शाह ने अपने उन साथियों को ऊँचे पद देकर अपनी स्थिति को मज़बूत बनाने का प्रयास किया, जिन्होंने नासिरुद्दीन खुसरो शाह को तख्त प्राप्त करने में सहयोग किया था। उसने पुराने अमीरों को उनके पदों पर रहने देकर और उन्हें नई पदवियाँ देकर प्रसन्न करने का प्रयास किया।
नासिरुद्दीन खुसरो शाह को शेख निजामुद्दीन औलिया का नैतिक समर्थन प्राप्त हो गया, परंतु तुर्की अमीर उसे पसंद नहीं करते थे क्योंकि खुसरो मूलतः हिंदू था तथा कुछ ही समय पहले मुसलमान बना था। इसलिए तुर्की अमीरों को वह सुल्तान के रूप में स्वीकार नहीं था। चूँकि तुर्की अमीरों की दृष्टि में खुसरो शाह हिंदुओं में भी निम्न समझे जाने वाले वर्ग से था, इसलिए स्वयं को उच्च रक्तवंश का समझने वाले तुर्की अमीर उसे सुल्तान स्वीकार करने में अपनी तौहीन समझते थे। तुर्की अमीरों के अनुसार खुसरो शाह हिंदुओं के साथ विशेष सहानुभूति दिखाता था और अपने हिंदू संबंधियों को शासन में उच्च पद देता था। खुसरो ने कुछ तुर्की अमीरों को उनकी उद्दंडता के लिए अपमानित किया, इससे भी वे उसके प्रबल विरोधी हो गए। इन सब कारणों से तुर्की अमीरों ने खुसरो पर आरोप लगाया कि वह आधा हिंदू है तथा शाही महलों में मूर्ति पूजा को प्रोत्साहन देता है। वस्तुतः खुसरो के बहुत से संबंधी अब भी हिंदू थे और वे शाही महलों में रहकर मूर्ति पूजा किया करते थे। तुर्की अमीरों को यह भय था कि यदि खुसरो शाह का राज्य जम गया तो भारत से तुर्की अमीरों का पत्ता साफ होने में अधिक समय नहीं लगेगा। इससे पहले भी जब इमादुद्दीन रेहानी नामक एक भारतीय मुसलमान ने दिल्ली सल्तनत के प्रधानमंत्री का पद प्राप्त किया था, तब तुर्की अमीरों ने उसे केवल एक साल के भीतर ही नष्ट कर दिया था। यह दूसरा अवसर था जब किसी भारतीय मुसलमान ने सल्तनत पर अधिकार करने का प्रयास किया था। इसलिए कुछ तुर्की अमीरों एवं मलिकों ने नारा बुलंद किया कि हिंदुस्तान में इस्लाम खतरे में है। जियाउद्दीन बर्नी भी एक तुर्की अमीर था। उसने खुसरो शाह की बड़ी कटु आलोचना एवं निंदा की है और यह दिखाने का प्रयास किया है कि खुसरो शाह मूर्ति पूजक, आधा हिंदू, दुष्ट एवं जनता में अलोकप्रिय था। जियाउद्दीन बर्नी ने लिखा है कि खुसरो शाह बरवार हिंदुओं की सहायता से अलाई तथा कुतुबी तख्त पर बैठ गया। अपने सिंहासनारोहण के पाँच ही दिन के भीतर उस तुच्छ तथा पतित ने महल में मूर्ति पूजा प्रारंभ कर दी।
उसके राज्य में बरवार अधिक संपन्न हो गए। पश्चाताप की अग्नि तथा अत्याचार की लपट आकाश तक पहुँचने लगी। बरवार तथा उसके साथी हिंदुओं ने अपने अधिकार के नशे में कुरान का कुर्सी के स्थान पर प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया। मस्जिद की ताकों में मूर्तियाँ रख दी गईं और मूर्ति पूजा होने लगी। उसका राज्याभिषेक होने से तथा बरवारों एवं अन्य हिंदुओं के अधिकार संपन्न हो जाने से कुफ्र तथा काफिरी के नियमों को उन्नति प्राप्त होने लगी। खुसरो खां ने इस उद्देश्य से कि बरवारों तथा हिंदुओं को विशेष अधिकार प्राप्त हो जाएँ और अत्यधिक हिंदू उसके सहायक बन जाएँ, खजाना लुटाना तथा धन संपत्ति बांटना प्रारंभ कर दिया। हिंदू समस्त इस्लामी राज्य में उत्पात मचा रहे थे। वे खुशियाँ मनाते और इस बात पर प्रसन्न होते थे कि दिल्ली में पुनः हिंदुओं का राज्य स्थापित हो गया और इस्लामी राज्य का अंत हो गया। इब्न बतूता ने लिखा है कि खुसरो खां ने गोहत्या का निषेध कर दिया क्योंकि हिंदू धर्म में इसकी मनाही थी। निजामुद्दीन अहमद ने लिखा है कि उसके राज्यों में मस्जिदों का विनाश सामान्य बात हो गया। निसंदेह जियाउद्दीन बर्नी, इब्न बतूता एवं निजामुद्दीन अहमद के कथन अतिशोक्तिपूर्ण एवं द्वेषपूर्ण है, क्योंकि गैर तुर्की अमीरों में खुसरो शाह काफ़ी लोकप्रिय था और वे अमीर चाहते थे कि दिल्ली सल्तनत में तुर्की अमीरों का एकाधिकार समाप्त हो और भारत के मुसलमान ही दिल्ली का तख्त संभालें। यहाँ तक कि उस काल का प्रमुख सूफी दरवेश निजामुद्दीन औलिया भी खुसरो शाह के शासन को अच्छा समझता था और उसके पक्ष में था। किशोरी सरन लाल ने लिखा है कि यह सत्य है कि कुछ बरवारियों ने महल के भीतर मूर्तियों की पूजा की और कुरान की प्रतियों को फाड़ा। उन्हें ज्ञात था कि मुस्लिम विजेताओं ने मंदिर तोड़े थे और धार्मिक पुस्तकें जलाई थीं। अतः बरवारी लोग मुसलमानों से भी वैसा ही बर्ताव कर रहे थे और सिंहासन प्राप्त करने में सुल्तान पर उन्होंने जो अनुग्रह किया था, उनके कारण सुल्तान उनके कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करता था। वास्तव में इस बात का एक भी उदाहरण नहीं मिलता है कि नासिरुद्दीन खुसरो इस्लाम विरोधी था। फिर भी तुर्की अमीरों ने उसके बारे में जमकर दुष्प्रचार किया कि वह इस्लाम विरोधी है। यह स्थिति लगभग दो महीने तक रही। तुर्की अमीरों की बेचैनी का लाभ उठाने के लिए दीपालपुर के हाकिम गाजी मलिक ने खुसरो शाह के विरुद्ध मोर्चा खोला।
वह स्वयं तुर्की अमीर था और उसने अन्य तुर्की अमीरों को अपने पक्ष में संगठित करने का प्रयास आरंभ कर दिया। अगली कड़ी में देखिए, खुरासान से आया गुमनाम व्यक्ति भारत का सुल्तान बन गया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।